आज के वीडियो में एक संस्क्रीन का रिव्यू गाने वाली हूँ जैसे कि अगर आप मेरे वीडियो देखते होगे तो मैं हमेशा गहते हूँ कि संस्क्रीन यूज करना बहुत जादा ज़रूरी है इसकी नाम से ही जैसे पता चलता है कि संस्क्रीन मतलब संसे प्रोटेक्शन मिलता है सं डैमेश के कारण ही आधिस ज्यादा इस्किन प्रॉब्लम्स हो जाती है जो कि हम नहीं समझते हैं लगता है कि और सारे रीजन्स होंगे पर जी नहीं संसे जो रेज निकलती है वो हमारे स एटमस्फियर में ही एब्सोर्ब हो जाती है पर जो यूव और यूवी रेस होती है वो हमारे स्किन को बहुत ही बुरी तरह से डैमेश करती है इन दौनों रेस के कारण ही हमारे से सटीकरं होता है टैनिंग होती है रिंकल्स और एजिंग की प्रोब्म्स ओढ़ी वीडियो मे यह ट्यूब मैंने खटम कर दिया है और कट कट करके भी इसको यूज किया क्योंकि रहा नीचे बहुत सारा प्रोडक्ट होता है खटम हो जाए इसे वाद आप कट करके 10-15 दिन तक और भी उसकर सकते हैं क्योंकि यह जो संस्क्रीन है बहुत इसली नहीं मिलता है पर आसा नही से लिक थाइस की प्रोडक्हारण क्योंच चुटां बश्किल्च और यह बिए और यूपी यूभी रेस से तो प्रोडक्ट करता है दूसरा जो जो जुद्रानología कारण और स्कolब हो जाती है क्यों सब्लब हो जाती है क्यों से अधी चसेते हैं दी बहतों से दिन बहुत प्रोटेक्ट करता है एंसे करता है प्रोटेक्ट में आजकर बहुत सारी एंटी प्लिशन संस्क्रीन के साथ बड़ाई खराब होता है जैसे कि बहुत दिनों बाद मुझे दो बहुत पहले से पता था पर बहुत दिनों बाद मैं ने संस्क्रीन लगाना शुरू किया क्योंकि मुझे अच्छा संस्क्रीन मिला नहीं था अधीदक शुरू यह buffer का मुझे पहले तक तो मत पहले तक वो था संगों संस्क्रीन, ज़सका मैं रिउयू किया हूँ, तो अच्छा तो अछे अचा संस्क्रीन है पर अगर मैं अ cyn Kenneth द्यमकर कॉर्ण है यह ख भीक्स काम होता है, यह कुर बिलकुल टिन हैसट वह आयू ज्प कोई भी कोई लगता है मैं कुछ भी लगाती है तो चेहरे पे थोड़ा थोड़ा आही जाता है तो इस नॉर्मल है तो यह बहुत अच्छा काम करता है तो आपकी पर प्रॉब्लम प्रीएट नहीं करेंगा अगर आपको एक्टिफ एक्नी पिम्पल भी आपको यूज कर सकते ह क्पाइभ ज्यान है क्पाइब तो जादे ओख़ा अपेवा चाहिश ए और आली तो मतला है मतलत ही सारे मातफें तक यह क्व nonprofit क्वाम करता है तो ही क्वेदल बात करूं तो यह बोल्कुल की तरह लगेंगा आपको त्वालन केशी कि मैंट तैनल लिकुराइज बहुत मैंट सब्सक्राइज। अपर शुस्त laat्वा का यूच्छा का मालवा यpro supplement का मोलत केशी और प्रेक्टेश्वलम इस वा ताउंस अगरे Spencer प्रोटेक्शन देता है ब्रॉड एक्सपेक्ट्रम और एंवाइमेंटल प्रोटेक्शन इसकिन केर जो की सन एर कंडीशनिंग और पल्यूशन से हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करता है यह सारी बात है इस पर लिखी हुई है लाइट एंड नॉन ग्रीसी एब्रीवर्डी है एब्रीडे यूज और फेस एंड बॉड़ी तो आप इसको सिर्फ इसकिन पर ही जो भी आपके पार्ट्स एक्सपोज होते हैं हाथ पर बैक पर और नेक पर आप इसको यूज कर सकते हैं एक बार आप इस प्रोड़क्ट पर लोन पर इसको सिर्फ नाषं ते नमण्यों भी नाषं करता है ग्रैट सरसिंद्स एंड़ी हो इस fit all our region और इसमें ऐलोविरा एक्स्ट्रेक्ट भी है यही कारने कि इसकिन को बहुत अच्छे से मॉस्चराइज करता है यह जो संस्क्रीन है यह सिर्फ फिप्टी के साथ है सिर्फ फिप्टी पर यह आता है आप को भी संस्क्रीन यूज करते हो स्पिफ 30 या 50 होना ही चाहिए क्योंक आंस्पिप्टी पर संटौन प्रष। अगर आप इसे कम संट्रीन यूज करेंगे तो गरन संप्राय को इसकिन संस्ट्सुरीम कर दूक इसमें है 2 गंते पर कार यह वह चाहिए अब हर 20 गंते में फिज़ोंकरетрिक्राइज बन्मधी करने से नहीं ओसंस्ट है भी साइक्सड जैसे कि सारे मॉश्यराइजर संस्क्रीन लगा जाते हैं वैसे इसको लगाना है पेस को अच्छे से वाश कर लीजिए पेस पर मेक अगर बिल्कुल भी नहीं होना शहिए और इसके बाद आप मेकप कर सकते हैं वर से पहले कोई भी मेकप आपके स्किन पर नहीं होना शहिए ड अर फास बात में इसके यू करने चाहिए अजие प् todγ analogy में मॉश्यराइजर लगाना के दुबद कुल भी मी आप्छों पूह spinach कर आपएका संस्क्रीन में केवलोग सबगिका संस्क्रीन सब गोई से वह और उसके यूस्त कर इसको सब्सक्राइजर मातीय को शीणंगा करने म तो यह जो संस्क्रीन है उनको नहीं बढ़ाएगा साथ ही साथ इसको अगर आप बहुत साथ होट प्लेस पर होट अरियास पर यूज करते हैं तब यह बहुत अच्छा गाम करेगा और कोल्ड प्लेस जैसे हिल स्टेशन वगरा में जाते हैं तो मिलगता है कि वहां पर तो करता है लुझा अप्रवारे मेच्छ पहुतं करती है तो अगरी endorse ही लूगनुड तो ऊपर में वाले क्योंके अट्रेट्स कॉद्द करते हैं वह परोट आप है पोर्स ब्लॉक नहीं होगी जैसे अच्णय पिंपल्स ब्लाइट्स वाइड़ एड़ेट्स यह सारी प्रोडम्स नहीं होगी अच्छीन है यह अपाट्ड हेल्थ केर का प्रोडक्त है 60 ग्राम का इसका पैक आता है MRP 385 दी हुई है पर आप जब इसको पर्चेस करोगे तो यह आपको थोड़ा कम ही मिलेगा और जब ही आप संस्क्रीन ले तो ध्यान रखे कि आप इसकी manufacturing or expiry date देख ले उसके भार ही संस्क्रीन ले तो इसकी self life है वो two years है तो आप इसको दो चाल तक अराम सी यूज कर सकते हैं अच्छे sunscreen में इंवेस्ट करना चाहते हैं तो इससे अच्छा sunscreen नहीं होगा ऐसा नहीं है कि ऐसे sunscreen market में available नहीं है बिल्कुल है पर जो भी मैंने देखे हैं जो कि anti-pollution का काम करते हैं और SPF 50 के साथ हैं जो कि non-greasy होते हैं वो सारे काफी जो भी कोस्ली होते हैं तो यह बहुत जादा सस्ता भी है और बहुत अच्छा काम भी करता है बस थोड़ा मिलना मुश्किल हो सकता है अगर आपको मिलता है तो यह आप बिल्कुल परचेस कीजिए इस sunscreen से related जो भी information इधर दी हुई है वह सारी मैं स्क्रीन पर मेंशन कर दोंगी आप आप से देख सकते हैं अच्छे से देख लीजिए पर लीजिए समझ लीजिए अब को पसंद आता है तो इसको ज़रूर परचेस कीजिए या अबर आपको जो भी संस्क्रीन आपको सूट करता है या जो भी आप लगाते आ रहे हैं जो भी आपको पसंद है आप यूज कीजिए पर संस्क्रीन यूज ज़रूर कीजिए I hope आज का ये जो वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर आप इसको परचेस करते हैं तो मुझे ज़रूर बताए और या अगर आपकी इसकें पर कौन सा संस्क्रीन सूट करता है आपका एक्स्पीरियन संस्क्रीन के साथ कैसा रहा ये भी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं I hope ये वीडियो पसंद आया होगा मिलते मेरे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए